बच्चों, अब तक आपने मौलिक अधिकारों के बारे में बहुत विस्तार से पढ़ा है, जाना है। आइए आपके पाठ्य पुस्तक कक्षा नौवीं के जो सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय तेरह अधिकार में कुछ प्रश्न पूछे गए हैं तो उन प्रश्नों पर चर्चा करते हैं और जानते हैं कि आप अब तक कितनी अपनी समझ बना पाए। चलिए, पहला प्रश्न, यह अधिकार कौन सा है? इसके अंतर्गत एक प्रश्न पूछा गया है कि प्रधानमंत्री हो या सुदूर गांव का कोई कृषक या मजदूर, कानून के आगे सब बराबर हैं, दोनों पर ही समान कानून लागू होते हैं। बच्चों, इसमें लिखा गया है कि जन्म या पद के आधार पर व्यक्ति को कानूनी तौर पर कोई विशेष अधिकार प्राप्त नहीं होता है। कुछ वर्ष पूर्व पूर्व प्रधानमंत्री पर धोखाधड़ी का आरोप लगा था और सारे मामले पर विचार करने के बाद अदालत ने उनको निर्दोष घोषित किया था, परंतु जब तक मामला चला तब तक उन्हें किसी आम नागरिक की भांति अदालत जाना पड़ा, अपने पक्ष में साक्ष्य देने कागजात प्रस्तुत करने पड़े। तो बच्चों, आप बताइए कि यह जो अधिकार है कानून के आगे क्षमता का अधिकार, किस अधिकार के तहत प्रदान किया गया? जी हाँ बच्चों, बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं आप। यह जो अधिकार है आर्टिकल चौदह में लिखा है समता का अधिकार, अर्थात विधि के आगे सभी एक समान हैं। इस अधिकार के तहत यह अधिकार उन्हें प्रदान किया गया कि एक प्रधानमंत्री हो या भारत का कोई कृषक या मजदूर, कानून के आगे सभी बराबर हैं। ठीक है बच्चों, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है कि किस अधिकार के चलते लाखों लोग गांव से निकलकर समृद्ध क्षेत्रों में आकर काम करते हैं और बस जाते हैं। इसके बारे में भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। जी हाँ बच्चों, बिल्कुल ठीक। यह जो अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार है। स्वतंत्रता के अधिकार में जो आर्टिकल 19 था उसके भाग एक में अभिव्यक्ति का अधिकार था। उसी प्रकार जब हम क्रम से पढ़ते थे तो जो चौथा भाग था उसमें लिखा हुआ था कि किसी भी व्यक्ति को आवागमन की स्वतंत्रता होगी। तो इसी अधिकार के तहत वह गांव से निकलकर शहर जाता है, वहाँ काम करता है और यदि उसे इच्छा होती है तो वह वहाँ बस भी सकता है। और बसने का अर्थ होता है निवास का अधिकार, और निवास का अधिकार भी इसी आर्टिकल 19 के पांचवें भाग में प्रदान किया गया है। ठीक है बच्चों, चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। क्या कहता है अगला प्रश्न कि किस अधिकार से आप अपने विचारों का पर्चा छपवाकर या अखबारों या पत्रिकाओं में लेख प्रकाशित करवाकर व्यक्त कर सकते हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया कि स्वतंत्रता के अधिकार के तहत भाग एक जो 19वां आर्टिकल है उसके भाग एक में अभिव्यक्ति का अधिकार प्रदान किया गया है। तो आप अपने विचारों की अभिव्यक्ति लिखकर, बोलकर किसी भी तरीके से व्यक्त कर सकते हैं। तो यह उसी अधिकार के तहत जो स्वतंत्रता का अधिकार है उसके आर्टिकल 19 के ए भाग के तहत इस प्रकार के हम विचारों की अभिव्यक्ति कर सकते हैं। फिर ये आपके पाठ्य पुस्तक का है बच्चों, इसलिए आप ध्यान से सुनिएगा और जो मैं समझा रही हूँ उसे भी ध्यानपूर्वक समझने का प्रयास करिए। जो अगला प्रश्न है वह क्या कहता है कि 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखाना, खदान, बंदरगाह और रेलवे जैसे स्थानों पर कोई भी जोखिमपूर्ण काम नहीं करा सकते हैं। आज गांव का मुखिया जबरदस्ती किसी व्यक्ति से काम नहीं करा सकता है। ठीक समझे बच्चे, ये किससे संबंधित है? काम से। किस प्रकार के काम से? एक तो बच्चों के काम से और दूसरे जो मुखिया बोल रहा है उसमें वह किसी व्यक्ति को जबरदस्ती काम नहीं करवा सकता, यह कहता है। तो यह किस अधिकार के तहत है? ठीक, शोषण के विरुद्ध अधिकार के तहत है। मैंने आपको इससे पहले बताया था कि जो शोषण का विरुद्ध अधिकार है वह आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 में लिखित है। आर्टिकल 23 में लिखा गया है कि किसी भी व्यक्ति को बेगारी नहीं कराया जा सकता, किसी भी व्यक्ति से ज़बरदस्ती बलपूर्वक काम नहीं कराया जा सकता। तो आर्टिकल 23 में किसी व्यक्ति से ज़बरदस्ती नहीं कराया जा सकता कोई भी कार्य। और जो बच्चों की बात आती है कि बाल श्रम निषेध की बात करता है, तो जो 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को, उससे ऊपर के अगर अधिक घर में आर्थिक परेशानी है तो वो बच्चे काम कर सकते हैं, लेकिन 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को यदि किसी भी होटल में या किसी खदान में, किसी कारखाने में, रेलवे इत्यादि स्थानों पर किसी कार्य में नहीं लगाया जा सकता। यह एक दंडनीय अपराध है और यह किसके तहत आता है, किस मौलिक अधिकार के तहत आता है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार के तहत आता है। बाल श्रम निषेध जो है आर्टिकल 24 में है और जो व्यक्ति, व्यक्ति के शोषण, किसी वयस्क व्यक्ति के शोषण से जो संबंधित है वह आर्टिकल 23 में है। तो ध्यान रखिएगा बच्चों। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। जो अगला प्रश्न है, क्या धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में हमें देवी देवताओं या किसी अन्य शक्ति को खुश करने के लिए बलि देने का अधिकार है? अब सोचिए बच्चों आप, क्योंकि जो हमारा संविधान है वह यह कहता है कि धार्मिक स्वतंत्रता की छूट है, तो क्या इस धार्मिक स्वतंत्रता के छूट पर हम किसी व्यक्ति का जीवन ले सकते हैं? क्या किसी व्यक्ति की बलि दी जा सकती है? नहीं बच्चों, हम धार्मिक अनुष्ठान कर सकते हैं शांतिपूर्वक और उस हद तक कर सकते हैं जब तक हमारे इस अनुष्ठान के कारण किसी अन्य व्यक्ति के मौलिक अधिकार का उल्लंघन ना होता हो। चूँकि संविधान में किसी व्यक्ति को जीने का अधिकार प्रदान किया गया है तो यदि कोई व्यक्ति बलि लेता है तो वह दूसरे व्यक्ति के जीने के अधिकार का हनन है। हम किसी व्यक्ति को मार नहीं सकते तो इसलिए इस अधिकार का कोई प्रावधान नहीं है और यह गलत है। और अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता पाया जाता है तो वह दंड पा सकता है। तो अगला जो प्रश्न है बच्चों अच्छा प्रश्न में यह पूछा गया है कि यह किस अधिकार के तहत जुर्म है? तो यह जीने के अधिकार अर्थात स्वतंत्रता के अधिकार के तहत यह एक जुर्म होगा। फिर जो अगला प्रश्न है, क्या किसी विधवा का मुंडन करा सकते हैं या उसे मात्र सफ़ेद कपड़े पहनने हेतु मजबूर कर सकते हैं? बहुत ही समाज से रिलेटेड यह प्रश्न है कि क्या किसी विधवा का मुंडन करा सकते हैं? संविधान क्या कहता है? तो बच्चों, किसी विधवा का मुंडन नहीं कराया जा सकता और ना ही उसे सफ़ेद कपड़े पहनने को मजबूर किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि संविधान हमें जीने का तो अधिकार देता ही है, लेकिन साथ साथ सम्मानपूर्वक और समाज में प्रतिष्ठापूर्वक गरिमामय तरीके से जीवन जीने का अनुमति प्रदान करता है। यदि हम किसी विधवा महिला का मुंडन करें या फिर उसे सफ़ेद साड़ी पहनने के लिए मजबूर करें तो यह उसके प्रतिष्ठा का हनन होगा और समाज में एक तरह का भेदभाव पूर्वक व्यवहार होगा। अतः संविधान इसका खंडन करता है और सभी को समानता पूर्वक जीने का अधिकार और प्रतिष्ठा पूर्वक जीने का अधिकार देता है। तो बच्चों, समझ आया होगा। और यह किस अधिकार के तहत होता है? तो यह स्वतंत्रता के अधिकार आर्टिकल 21 के तहत होता है, जो किसी भी व्यक्ति को समाज में सम्मान पूर्वक जीने की अनुमति प्रदान करता है। ठीक है बच्चों, अब जो है अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न जो है अल्पसंख्यकों से संबंधित है। इस अधिकार के बारे में भी आपने पढ़ा है। तो अल्पसंख्यक को भाषा, संस्कृति और धर्म के विशेष संरक्षण किस अधिकार में दिया गया है? जल्दी बताइए बच्चों, किस अधिकार में दिया गया है? ठीक, यह जो अधिकार है आर्टिकल 29 और 30 के तहत दिया गया है, जिसमें अल्पसंख्यकों के संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार प्रदान किए गए हैं। वो अपनी संस्कृति और शिक्षा के हितों के लिए शिक्षा संबंधी प्रावधान कर सकते हैं तथा अपने किसी अपने धर्म से संबंधित कोई शैक्षणिक संस्था खोल सकते हैं और उस पर प्रशासन भी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये अब समझ आया। अब चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो अगला प्रश्न है क्या कहता है कि हमारे आसपास एक कारखाना है जिससे निकलने वाले बेकार पदार्थों से हमारे इलाके का पानी गंदा हो रहा है और इस गंदे पानी के कारण पीलिया, डायरिया, खुजली जैसी कुछ अनेक प्रकार के रोग फैल रहे हैं, तो जिससे हमारे जीवन जीने का अधिकार का हनन हो रहा है। इस अधिकार को प्राप्त करने के लिए हम उच्च या उच्चतम न्यायालय में किस मौलिक अधिकार के तहत मुकदमा दायर कर सकते हैं? प्रश्न समझ आया बच्चों कि कोई एरिया है जहां कोई कारखाना है जिसके कारण आसपास का जो वातावरण है, पानी है, वायु है, दूषित हो रहा है। तो दूषित हो रहा है हम देख रहे हैं, लेकिन इसे रोकवाने के लिए हम किस अधिकार के तहत उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में मुकदमा दायर कर सकते हैं? बहुत अच्छे से हमने डिटेल में पढ़ा है बच्चों। जी हाँ, बिल्कुल सही। आर्टिकल 32 यह कहता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अर्थात यदि हमारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो हम सीधे उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में मुकदमा दायर कर सकते हैं और अपने अधिकार प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि हमें जीने का अधिकार है, जीने के अधिकार के तहत हमें स्वच्छ वायु, स्वच्छ पर्यावरण का भी अधिकार है। तो इस अधिकार के तहत हम सर्वोच्च न्यायालय में या उच्च न्यायालय में मुकदमा दायर कर सकते हैं। और यह किस अधिकार के तहत है? तो आर्टिकल 32 में लिखित संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत यह बताया गया है। ठीक है बच्चों, तो अब ये जो प्रश्न थे आपके पाठ्य पुस्तक के यहाँ खत्म होते हैं। अब हम अपना अगला नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। क्या है वो? अधिकारों को संरक्षण देने वाली संस्थाएं। अभी तक आपने इतने सारे अधिकारों के बारे में जाना, आपने यह भी जाना कि कानून इन अधिकारों को बनाती है। तो क्या बच्चों, लोगों को अधिकार प्रदान करने के लिए सिर्फ कानूनी प्रावधान कर देने से ही यह सुनिश्चित नहीं हो जाता कि अधिकार सही ढंग से लागू हो रहे हैं अथवा नहीं। अधिकार सही ढंग से लागू होने के लिए ज़रूरी है कि कुछ संस्थाओं का निर्माण हो जो कि इन अधिकारों को संरक्षण प्रदान करे। ऐसी संस्थाओं को लगातार यह देखना होता है कि कोई भी अधिकार सही ढंग से लागू हो रहा है अथवा नहीं हो रहा है, और अगर नहीं हो रहा है तो वह अपने स्तर पर उसकी जांच पड़ताल करेगी और उसे सही करने का प्रयास करेगी। तो यह जो इस प्रकार की संस्थाएं हैं ये राज्य स्तर पर भी हो सकती हैं और केंद्र के स्तर पर भी हो सकती हैं, और कुछ स्थानीय स्तर पर भी कुछ संस्थाएं एनजीओ के तहत काम करती हैं। फिलहाल हमें उस पर नहीं जाना है बच्चों, हमें जाना है राज्य स्तर पर और केंद्र स्तर पे कौन-कौन सी ऐसी संस्थाएं हैं जो किसी के मौलिक अधिकारों को संरक्षण प्रदान करती हैं। इसके तहत कुछ उदाहरण हैं: मानव अधिकार आयोग, बाल अधिकार आयोग, महिला अधिकार आयोग, जन सूचना का अधिकार आयोग। तो हम इन सभी आयोगों के बारे में अब एक एक करके डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। और ये जो आयोग है क्या काम करते हैं, तो ये अधिकारों को संरक्षण प्रदान करने वाली संस्थाएं हैं, जिससे हम अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होते हैं और हमारा अधिकार संरक्षण का ये कार्य भी करती हैं। चलिए एक एक करके देखते हैं। इसमें पहला है मानव अधिकार आयोग। हमारा नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है मानव अधिकार आयोग। चलिए एक एक कर अब स्टार्ट करते हैं। इसके अंतर्गत सबसे पहला जो संस्था है वह आता है न्यायालय। तो चलिए बच्चों नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं, न्यायालय। क्या होता है न्यायालय? जहाँ हमें न्याय मिलता है, ये आप शुरुआत से ही जानते हैं। चलिए थोड़ा सा और डिटेल जानते हैं न्यायालय क्या है। तो पिछली कक्षाओं में हमने न्यायालय के बारे में पढ़ चुका है। हम जानते हैं कि न्यायालय केवल न्याय ही नहीं करते बल्कि अधिकारों का संरक्षण भी करते हैं। ये न्यायालय ही हैं जो हमारे संविधान की संरक्षक होते हैं। यदि कोई सरकार या व्यक्ति हमारे किसी अन्य कानूनी अधिकारों का उल्लंघन करता है तो हम उनके खिलाफ न्यायालय जा सकते हैं। अधिकारों के उल्लंघन के ऐसे मामले, चाहे वह शिक्षा से संबंधित हो या पर्यावरण से या किसी के सामाजिक जीवन से या किसी व्यक्तिगत क्षेत्र से जुड़े हों, यदि किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो हम न्यायालय की शरण लेते हैं। और न्यायालय हमारे संविधान में भी विशेष प्रावधान के तहत कोई व्यक्ति सीधे भारत के सर्वोच्च न्यायालय या संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय में मुकदमा दायर कर सकता है। ये बात मैं आप, आपको शुरू से ही बता रही हूँ कि मौलिक अधिकार के हनन या उल्लंघन के तहत हम सीधे कहाँ मुकदमा दायर कर सकते हैं? उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में। और न्यायालय के अलावा कई अन्य संस्थाएं और आयोग भी हमें संरक्षण देती हैं। हम एक एक कर पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल हम अभी पढ़ रहे हैं न्यायालय। तो बच्चों, मैं जब न्यायालय की बात कर रही हूँ तो सर्वोच्च न्यायालय, जिसे हम उच्चतम न्यायालय भी कहते हैं और सुप्रीम कोर्ट भी कहते हैं, और इसके अलावा एक और नाम आ रहा है उच्च न्यायालय, जिसे हाई कोर्ट कहते हैं। तो थोड़ा सा इनके बारे में हम जानते हैं कि क्या है सुप्रीम कोर्ट और क्या है हाई कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट, अगला टॉपिक हमारा सुप्रीम कोर्ट। जो सुप्रीम कोर्ट है यह सर्वोच्च न्यायालय है। यह इसकी जो अवधारणा है अंग्रेज़ों के समय आई। अंग्रेज़ों से पहले भी न्याय होता था, उसमें राजा का दरबार लगता था, जो अंतिम फैसला वह राजा ही सुनाता था और उसके मंत्री और कुछ न्याय अधिकारी हुआ करते थे, वो इसमें भागीदार होते थे और सहायता प्रदान करते थे। किंतु जो न्यायालय की अवधारणा है वह अंग्रेज़ों के समय आई। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था तो उस समय जो भारत की राजधानी थी कलकत्ता थी। दिल्ली तो 1911 में आई। जब जॉर्ज पंचम भारत आए थे तब उन्होंने कलकत्ता से दिल्ली को 1911 में भारत की राजधानी घोषित किया। लेकिन उससे पहले चूंकि कलकत्ता ही राजधानी थी तो जो भारत का पहला जो आधुनिक न्यायालय है, जिसमें वकील होते हैं, जिसमें न्यायाधीश होता है, जज होता है, इस प्रकार का न्यायालय सर्वप्रथम कलकत्ता में खोला गया। और कब खोला गया? तो बच्चों यह सन अठारह सौ बासठ में खुला था। कहाँ पर? कलकत्ता में। तो उन इसके पश्चात जब दिल्ली भारत की राजधानी बनी और उसके बाद भारत शासन अधिनियम 1935 लागू हुआ। जो हमारा वर्तमान संविधान है वह भारत शासन अधिनियम 1935 का ही अधिकांश भाग लिया गया है उसमें। तो जब 1935 में भारत शासन अधिनियम बना, उसके पश्चात दिल्ली में सन 1937 में अर्थात दो वर्ष के बाद एक न्यायालय खोला गया और उस न्यायालय का उस वक्त नाम था संघ न्यायालय और जो अंग्रेज़ थे इसे फेडरल कोर्ट कहते थे। संघ न्यायालय का ही इंग्लिश नाम है फेडरल कोर्ट। तो जो ये फेडरल कोर्ट था यही आज का सर्वोच्च न्यायालय बना। कब बना बच्चों? आप जानते हैं कि 15 अगस्त सन 1947 को हमारा भारत आज़ाद हुआ और 26 जनवरी सन 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ। तो जिस दिन भारत का संविधान लागू हुआ उसी दिन यह जो फेडरल कोर्ट था, जो कि 1937 में बना था, जिसे अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था, उस दिन से ही एक जनवरी सॉरी 26 जनवरी सन 1950 को ही यह भारत का सुप्रीम कोर्ट बना। समझ आया बच्चों? फिर इसके बाद जो फेडरल कोर्ट ही सर्वोच्च न्यायालय में कन्वर्ट हो गया, लेकिन federal court supreme court Bharat का नहीं था। तो उस समय का सुप्रीम कोर्ट क्या था? क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ कि जो अंग्रेज़ों का शासन था तो अंग्रेज़ों का जो हेडक्वार्टर कहाँ था? बिल्कुल ठीक, लंदन में। ब्रिटिश भारत का जो मेन जगह था वो क्या था? मेन राजधानी क्या थी? जहाँ से सारे उपनिवेशों का शासन चल रहा था, लंदन में। तो जो यहाँ अपील होती थी फेडरल कोर्ट में और जो सुनवाई होती थी, जो फैसला होता था, वो अंतिम फैसला नहीं होता था। वो जो फैसला है अंतिम, वह जो अंतिम फैसला है ब्रिटेन के लंदन में स्थित प्रीवी काउंसिल जो प्रिवी काउंसिल है लंदन का सर्वोच्च न्यायालय था, वहाँ अंतिम फैसला सुनाया जाता था। किंतु जब भारत आज़ाद हुआ और 26 जनवरी 1950 के बाद यही फेडरल कोर्ट जो है हमारे सुप्रीम कोर्ट में कन्वर्ट हो गया तो उसके पश्चात अब जो भी भारत का मुकदमा हो या कोई विवाद हो, कुछ भी हो तो जो फैसला आता है सुप्रीम कोर्ट का, वही अंतिम फैसला होता है और उसके खिलाफ किसी व्यक्ति या किसी सरकार को चुनौती देने का अधिकार नहीं होता है। यह माना जाता है कि यहाँ जो न्यायाधीश बैठे हुए हैं, ये सब न्याय के मूर्ति हैं और जो भी फैसला करेंगे वही सत्य होगा। ठीक है बच्चों? तो इसमें एक बात को आप ध्यान रखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ही सबसे बड़ा भारत का कोर्ट है और इसके बाद जो फैसला आया तो उसको किसी अन्य कोर्ट में या कहीं पर भी चुनौती नहीं दी जा सकती है। ठीक है बच्चों, सुप्रीम कोर्ट समझ आया। अब हम अगला जो हमारा, ठीक, इसमें एक थोड़ी सी और जानकारी मैं आपको दे दूं कि जो सुप्रीम कोर्ट था, इसमें जो पहले न्यायाधीश थे हमारे सुप्रीम कोर्ट के, उनका नाम था हरिलाल जे कानिया। भारत के सुप्रीम कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश हरिलाल जे कानिया थे और भारत के सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश का नाम है डी वाई चंद्रचूड़। और ये जो डी वाई चंद्रचूड़ हैं, ये पचासवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं। इनसे पहले उनचास लोग मुख्य न्यायाधीश की कुर्सी पर बैठ चुके हैं। ये पचासवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं। और अगर डी वाई चंद्रचूड़ का पूरा नाम मैं बताऊं तो यह है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ठीक है बच्चों, तो इतनी जानकारी के पश्चात अब हम चलते हैं उच्च न्यायालय। जो उच्च न्यायालय है वह भारत के राज्यों में स्थित है। क्योंकि आप जानते हैं कि भारत में कुल 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इस हिसाब से कुछ राज्यों में हाई कोर्ट नहीं है तो वो किसी अन्य राज्य के हाई कोर्ट पर आश्रित है। चलिए बच्चों, देखते हैं कितने हाई कोर्ट हैं हमारे भारत में। तो जो भारत में कुल हाई कोर्ट की संख्या जो है वह 25 है। जो 25वें नंबर का सबसे नया जो हाई कोर्ट है वह आंध्र प्रदेश के अमरावती में स्थित है। क्योंकि आप जानते हैं कि आंध्र प्रदेश जो है दो भाग में विभाजित होकर तेलंगाना नामक एक नया राज्य बना। तो तेलंगाना में जो हैदराबाद का हाई कोर्ट था वह वहीं स्थित है और आंध्र प्रदेश के लिए नया हाई कोर्ट बनाया गया जो कि अमरावती में स्थित है। इसके बाद चूँकि मैंने आपको पहले ही बताया कि भारत में कुल 28 राज्य हैं लेकिन हाई कोर्ट की संख्या है 25, तो जो गोवा है, अरुणाचल प्रदेश है, मिजोरम है, नागालैंड, ऐसे कुछ प्रदेश हैं जहां जिन राज्यों के पास अपना खुद का हाई कोर्ट नहीं है।
अब छत्तीसगढ़ में आते हैं हम, तो जो छत्तीसगढ़ का उच्च न्यायालय है या हाई कोर्ट है वह कहाँ स्थित है? वह स्थित है बच्चों बिलासपुर में। हमारे छत्तीसगढ़ की राजधानी जो है वह रायपुर है, लेकिन हाई कोर्ट कहाँ स्थित है यह प्रश्न आता है, इसलिए आप इसे ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट जो है वह बिलासपुर में स्थित है। कब इसका स्थापना हुआ? तो जो छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है वह 1 नवंबर सन 2000 में स्थापित किया गया। और आप जानते ही हैं बच्चों कि 1 नवंबर सन 2000 को ही हमारा छत्तीसगढ़ भी मध्य प्रदेश से अलग हुआ था और एक नए राज्य के रूप में स्थापित हुआ था। ठीक है, अब यह जो मैंने शुरुआत में आपको बताया कि जो 25वां हाई कोर्ट था वह आंध्र प्रदेश में स्थित है, तो हमारा छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है वह कौन से क्रम का है? छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट 19वें क्रम का है। इसके बाद जो हमारे छत्तीसगढ़ के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? हमारे छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? चूँकि छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बना था तो उस समय जो प्रथम मुख्य न्यायाधीश एक कार्यवाहक न्यायाधीश के रूप में रखा गया था और उनका नाम था आर एस गर्ग, न्यायमूर्ति आर एस गर्ग। बच्चों क्योंकि न्यायाधीश है तो उनके नाम के आगे न्यायमूर्ति लगाया जाता है, इसलिए जो प्रथम कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम है न्यायमूर्ति आर एस गर्ग। और जो स्थायी रूप से मुख्य न्यायाधीश हुए उनका नाम था डब्ल्यू ए शशांक, न्यायमूर्ति डब्ल्यू ए शशांक। अब वर्तमान के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? हमारे छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति अरूप गोस्वामी। इस नाम को आप ध्यान रखिएगा और ये समय-समय पे परिवर्तित होते रहते हैं, लेकिन हमें करंट अफेयर्स के तहत अपडेट होना चाहिए। तो अब जो हमारे वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं अरूप गोस्वामी जी को उस समय की जो राज्यपाल थी, गवर्नर थी, अनुसुईया उइके जी ने शपथ दिलाया था। इसके बाद हमारा ये न्यायालय खत्म होता है, जिसमें हमने सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय पढ़ा। कुछ और अन्य भी निचली अदालतें होती हैं, जिला सत्र न्यायालय भी होता है, उसे हम आगे की कक्षा में पढ़ेंगे। तो बच्चों न्यायालय के अध्ययन के बाद अब हम अपना अगला नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं, मानव अधिकार आयोग। जो मानव अधिकार आयोग है यह मानवों के अधिकारों से संबंधित एक संस्था है। यह जो संस्था है यह 10 दिसंबर सन 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा में मानव अधिकारों के सार्वजनिक घोषणा पत्र के रूप में अंगीकृत किया गया, क्योंकि यह 10 दिसंबर सन 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा में अंगीकृत किया गया था, इसीलिए प्रतिवर्ष हम 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे या मानव अधिकार दिवस मनाते हैं। जो मानव अधिकार आयोग है, यह यह मानता है कि आंतरिक दृष्टि से सभी मनुष्य समान हैं। कोई भी मनुष्य किसी अन्य मनुष्य के नौकर होने के लिए पैदा नहीं हुआ है। बच्चों, इसके साथ साथ जो इसका विचार है, यह नस्ल, जाति, धर्म, लिंग और आर्थिक स्थिति पर आधारित मौजूदा असमानताओं को चुनौती देने के लिए करता है। और इसके बाद सभी आधुनिक देशों में जो कि लोकतांत्रिक देश हैं, जो आधुनिक देश हैं वो कैसे हैं? लोकतांत्रिक देश हैं। तो सभी लोकतांत्रिक देशों में विभिन्न संरचनाएं स्थापित की गई जो अधिकारों के संरक्षण के लिए कुछ नियम बनाती हैं तथा लोगों को मानव अधिकारों के प्रति जागरूक करने का भी कार्य करती हैं। इस घोषणा पत्र में जो संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा में जो घोषणा पत्र जारी किया गया था, उसमें कहा गया कि इस घोषणा पत्र में मनुष्य की सभी बुनियादी आवश्यकताओं तथा लोकतंत्र के मुख्य बिंदुओं जैसे कि स्वतंत्रता, समानता, न्याय तथा व्यक्तिगत गरिमा आदि को स्वीकार करते हुए कुछ अधिकार शामिल किए गए। इन अधिकारों को सही ढंग से लागू करवाने तथा मानव अधिकारों के उल्लंघन को रोकने के लिए सभी देशों में मानव अधिकार आयोगों का गठन किया जा रहा है। इसमें हमारे भारत में भी मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया है। तो चलिए देखते हैं कि भारत के मानव अधिकार आयोग की संरचना कैसी है, इसमें कितने सदस्य होते हैं, किस प्रकार कार्य करती है। तो अब हमारा जो नया टॉपिक है अब आ रहा है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, भारतीय मानव अधिकार आयोग। तो बच्चों, जो भारत में मानव अधिकार आयोग है उसे हम NHRC short form के रूप में भी जानते हैं। NHRC का मतलब है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। इसका गठन कब हुआ? तो जो भारत का मानव अधिकार आयोग है इसका गठन 12 अक्टूबर सन उन्नीस सौ तिरानबे में हुआ था। चूँकि यह एक सांविधिक निकाय है और यह जो सांविधिक निकाय होता है किसी अधिनियम के तहत बनता है, तो किस अधिनियम के तहत मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया? तो बच्चों, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत इस मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया है और कब किया गया है? यह 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को गठित किया गया हमारे भारत में। बच्चों, इसकी प्रकृति कैसी है? फिर से मैं वही शब्द अपनाती हूँ कि जो इसकी प्रकृति है वह सांविधिक होती है। सांविधिक जिसे हम इंग्लिश में स्टैट्यूटरी बॉडी भी कहते हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी। ठीक है बच्चों, तो स्टैट्यूटरी बॉडी का मीन्स क्या है? यह जो एक प्रकार का ऐसा निकाय है जो नियमों का पालन करता है, लेकिन खुद यह नियम नहीं बना सकता। नियम बनाने का अधिकार किसे है? संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को है। और यह एक संवैधानिक बॉडी नहीं बल्कि यह एक सांविधिक बॉडी है। मीन्स जो संविधान जो नियम बना रहा है उसके तहत ये काम करेगा, उसे लागू करेगा, लेकिन स्वयं यह बना नहीं सकता। ठीक है बच्चों, तो इसकी प्रकृति कैसी है? सांविधिक है। फिर जो अगला इसका पॉइंट है, मुख्यालय कहाँ है? तो हमारे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में है। सभी जानते हैं कि नई दिल्ली हमारे भारत की राजधानी है, तो अधिकतर केंद्रीय स्तर के जो मुख्यालय हैं भारत के नई दिल्ली में ही स्थित है। फिर जो अगला हमारा इसका टॉपिक है, इस, इसी मानवाधिकार आयोग के अंतर्गत ही यह सब टॉपिक है। इसकी संरचना कैसी है? तो हमारे भारतीय मानवाधिकार आयोग की जो संरचना है उसमें कुल तेरह सदस्य होते हैं। कौन-कौन से हैं? तो बच्चों, इसमें एक अध्यक्ष, पांच मुख्य सदस्य होते हैं और इसके अलावा सात पदेन सदस्य होते हैं। तो इन सबको यदि हम गणना करें तो कुल सदस्य कितने हैं? तेरह। तो इसको आप ध्यान रखिएगा बच्चों कि मानवाधिकार आयोग में कुल कितने सदस्य हैं? तो तेरह हैं। कौन-कौन हैं? तो एक अध्यक्ष है और पांच मुख्य और स्थायी सदस्य हैं और सात पदेन सदस्य होते हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन है। अध्यक्ष कौन, अध्यक्ष कौन बन सकता है और अन्य मुख्य जो सदस्य हैं, स्थायी जो सदस्य हैं वो कौन होते हैं और सात पदेन सदस्य कौन-कौन होते हैं। ठीक है, इसके बाद ये जो सदस्य हैं, जो हमारे मुख्य, जो हमारे मानव अधिकार आयोग के जो सदस्य हैं, उन सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो बच्चों, मानव अधिकार आयोग के जो सदस्य हैं उनकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। एक समिति होती है, उस समिति की सिफारिश पर भारत का राष्ट्रपति इन सदस्यों की नियुक्ति करेगा। अब यह जो चयन समिति है इसमें कौन-कौन होते हैं, पहले इसे जानते हैं, उसके बाद हम मानव अधिकार आयोग के सदस्यों के बारे में जानेंगे कि कौन-कौन वो बन सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो एक चयन समिति है, उस चयन समिति की सिफारिश पर भारत का राष्ट्रपति मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करता है। तो पहले चयन समिति की बात करते हैं। तो जो चयन समिति होता है आ, उसमें कुल छह सदस्य होते हैं। पहला जो सदस्य है वह भारत का प्रधानमंत्री होगा और वर्तमान में हमारे भारत के प्रधानमंत्री कौन हैं सभी जानते हैं। जी हाँ बच्चों, माननीय नरेंद्र मोदी जी हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं। तो अगर मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति होना है तो उसका अध्यक्ष कौन होगा? पीएम जी, पीएम अर्थात माननीय नरेंद्र मोदी जी आज के परिप्रेक्ष्य में। और फिर इसके बाद जो अन्य सदस्य हैं वो कौन-कौन होते हैं? तो जो इसका दूसरा सदस्य होता है, चयन समिति की बात कर रही हूँ मैं, जो इसका दूसरा सदस्य होता है वह होता है केंद्रीय गृह मंत्री। तो बच्चों अभी हमारा गृह मंत्री कौन है? हमारे केंद्रीय गृह मंत्री बताइए, अमित शाह जी। जी हाँ बच्चों, तो इसका जो दूसरा आज के परिप्रेक्ष्य में अगर हम चयन समिति की बात करें तो दूसरा सदस्य कौन होगा? गृह मंत्री भारत के। फिर अगला जो है लोकसभा अध्यक्ष और इसी प्रकार राज्यसभा का उपसभापति और लोकसभा में विपक्ष का नेता और राज्यसभा में भी विपक्ष का नेता इन चयन समिति के सदस्य होते हैं। हमें क्योंकि हम राजनीति विषय पढ़ रहे हैं तो हमें इन सभी सदस्यों के जो वर्तमान भारत में हमारे अभी ये हैं इनका सभी का नाम हमें पता होना चाहिए। तो ये आपके लिए होमवर्क है कि भारत का राष्ट्रपति, भारत का प्रधानमंत्री, भारत का गृह मंत्री और इसके अलावा लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा का नेता प्रतिपक्ष तथा राज्यसभा का विपक्ष का नेता और इसके साथ साथ भारत के उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के उपसभापति, इन सभी का नाम आपको पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये जो छह सदस्य हैं ये सिफारिश करते हैं कि मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति की जाए। तो इनके सिफारिश के आधार पर भारत के जो राष्ट्रपति हैं, भारत के राष्ट्रपति कौन है बच्चों अभी? जी हाँ बिल्कुल, हमारे भारत की जो राष्ट्रपति है इस समय एक महिला है और माननीय द्रौपदी मुर्मू जी हमारे भारत की राष्ट्रपति हैं और यह द्वितीय महिला राष्ट्रपति हैं। ठीक है बच्चों, तो इसके बाद ये जो चयन समिति है सिफारिश करेगी, किस चीज़ की सिफारिश करेगी कि इन सदस्यों की नियुक्ति की जाए। तो वो राष्ट्रपति के पास जाएगा, राष्ट्रपति हस्ताक्षर करेंगी और ये सब फिर नियुक्त हुएंगे, नियुक्त होंगे। फिर अगला जो है हमारा पॉइंट, एनएचआरसी के सदस्यों की योग्यता। एनएचआरसी पुनः कहूँगी, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, रा, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की योग्यता क्या होनी चाहिए। जो चयन समिति थी वह सेलेक्ट तो कर रही है, लेकिन किस आधार पे वह सेलेक्ट करेगी वह अभी इस पे मैं वर्णन करूंगी। तो जो अगला हमारा टॉपिक है एनएचआरसी के सदस्यों की योग्यता। तो इसमें जो पहले मैं बता चुकी हूँ कि कुल तेरह सदस्य हैं, जिसमें एक अध्यक्ष है, पाँच स्थायी सदस्य हैं और सात पदेन सदस्य हैं। तो अध्यक्ष की क्या योग्यता है, स्थायी सदस्यों की क्या योग्यता है तथा पदेन सदस्यों की क्या योग्यता है, एक एक कर हम जानेंगे। तो जो हमारा पहला अध्यक्ष है वह क्या क्या होना चाहिए, क्या उसकी योग्यता होनी चाहिए कि वह मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष हो सकता है। तो बच्चों, उच्चतम न्यायालय का पूर्व मुख्य या अन्य न्यायाधीश होना चाहिए वो। उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट। तो जो सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश था, चीफ जस्टिस था, या तो रिटायर हो चुका हो वह हो, या फिर कोई अन्य न्यायाधीश भी इसका अध्यक्ष बन सकता है। और इसके अलावा मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष की योग्यता कोई भी व्यक्ति नहीं रखता है। तो बच्चों, क्या कौन होना चाहिए वह? चीफ जस्टिस होना चाहिए। कहाँ का? सुप्रीम कोर्ट का। और बाद में संशोधन किया गया और उसके बाद कोई अन्य न्यायाधीश भी हो सकता है, यह कहा गया। ठीक है बच्चों, फिर अगला जो स्थायी पाँच मुख्य सदस्य होते हैं उनकी क्या कौन कौन हो सकते हैं वो? तो पहला प्रथम सदस्य जो है उच्चतम न्यायालय का कार्यरत या पूर्व न्यायाधीश होना चाहिए। दूसरे सदस्य की योग्यता, वह भी सुप्रीम कोर्ट का ही न्यायाधीश हो, या तो कार्यरत हो या फिर रिटायर्ड भी हो सकता है, लेकिन होना कहाँ से चाहिए वह? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्य की योग्यता के लिए जो दूसरा सदस्य है सुप्रीम कोर्ट से ही होना चाहिए। ठीक है बच्चों, फिर अगला जो तीसरा सदस्य है अध्यक्ष के अलावा, और अगर पाँच मुख्य सदस्यों की बात करें तो इनका क्रम दूसरा आता है। तो पहला जो सदस्य था वह सुप्रीम कोर्ट का कार्यरत या पूर्व न्यायाधीश हो सकता है। इसी में जो दूसरा सदस्य है वह उच्च न्यायालय का कार्यरत या पूर्व न्यायाधीश यह भी हो सकता है। तो पहले में सुप्रीम कोर्ट और दूसरे में हाई कोर्ट का न्यायाधीश हो सकते हैं। फिर जो तीसरे तीसरे नंबर पे जो तीन अन्य सदस्य आते हैं, क्योंकि पाँच मुख्य स्थायी सदस्य थे, तो पहला सदस्य सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड या फिर कार्यरत न्यायाधीश, और दूसरा सदस्य हाई कोर्ट का रिटायर्ड या फिर कार्यरत न्यायाधीश, और जो तीसरा जो है तीन सदस्य आएँगे जिसमें, तो उसमें मानव अधिकार के विषय में विशेषज्ञ हो या कम से कम इसमें कम से कम एक महिला होना आवश्यक है। तो जो कुल पाँच मुख्य सदस्य थे उनमें एक महिला का होना आवश्यक होना है। ठीक है बच्चों, तो पाँच मुख्य सदस्य आप समझ चुके। इसके बाद जो सात पदेन सदस्य हैं वो कौन-कौन होते हैं? तो नेशनल ह्यूमन राइट्स के जो सात पदेन सदस्य हैं, उनका क्रम देखिए। पहला एससी आयोग का अध्यक्ष। अब यहाँ पे एससी आयोग मीन्स अनुसूचित जाति जिसे हम शेड्यूल कास्ट भी कहते हैं, उस अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष होगा। दूसरा सदस्य कौन होगा? हम कुल सात सदस्यों की बात कर रहे हैं। तो पहला सदस्य एससी आयोग का अध्यक्ष, दूसरा सदस्य एसटी आयोग का अध्यक्ष, शेड्यूल ट्राइब का अध्यक्ष। फिर इसके बाद जो तीसरा सदस्य है वह राष्ट्रीय महिला आयोग से होगी। चौथा सदस्य राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग से, पांचवा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, छठवां राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग तथा सातवां राष्ट्रीय दिव्यांगजन आयोग से जो अध्यक्ष होंगे वो सभी इस राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के सदस्य होंगे। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं कि वर्तमान में हमारे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन हैं। तो वर्तमान के जो हमारे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं वह है न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा जी। और जो सबसे पहले बने थे, प्रथम अध्यक्ष जो थे, वे थे न्यायमूर्ति रंगराज मिश्र। ये जो जानकारी है बच्चों, इन्हें आप ध्यान रखिए क्योंकि यह परीक्षा में भी आता है और किसी कंपटीशन वाले एग्ज़ाम में बैठते हैं तो इस तरह के प्रश्न आते हैं। तो प्रथम मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष श्री रंगनाथ मिश्र जी और वर्तमान मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा जी हैं। फिर इसके बाद क्योंकि इसमें एक महिला सदस्य होना भी आवश्यक है, तो जो प्रथम महिला सदस्य थी इस आयोग की, उनका नाम है फातिमा बीबी। जो फातिमा बीबी थी यह भारत के सुप्रीम कोर्ट की पहली न्यायाधीश भी थी। इससे पहले कोई भी महिला न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट की मुख की न्यायाधीश नहीं बनी थी। बच्चों, इसके बाद कार्यकाल की बात करते हैं कि ये जो सदस्य यहाँ पर नियुक्त कर दिए गए हैं तो ये कितने वर्ष तक वहाँ कार्य कर सकते हैं। तो जो इनका कार्यकाल होता है वह तीन वर्ष का होता है अथवा इसके अलावा सत्तर वर्ष। मीन्स कोई भी जज जो कि रिटायर्ड है तो सत्तर वर्ष से अधिक का हो जाएगा तो वह स्वयं उस पद को छोड़ देगा, या फिर सत्तर वर्ष से कम का है तो वह तीन वर्ष तक लगातार कार्य कर सकता है। फिर इसके बाद जो भी पहले कंप्लीट हो जाए, तीन वर्ष पहले कंप्लीट हो जाए या फिर सत्तर वर्ष पहले कंप्लीट हो जाए, उस स्थिति में वह वहाँ पर कार्य कर सकता है। तो अधिकतम उसकी जो काम करने की समय सीमा है वह तीन वर्ष है और उम्र के अनुसार करें तो वह सत्तर वर्ष तक वहाँ पर सदस्य या फिर अध्यक्ष बना रह सकता है। फिर त्यागपत्र, तो त्यागपत्र चूंकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति। तो त्यागपत्र भी वह कहाँ पे देगा, राष्ट्रपति के समक्ष ही प्रस्तुत करेगा।
हटाने, यहाँ पर हटाया भी जा सकता है बच्चों। मान लो चयन समिति की सिफारिश पे उनका नियुक्ति कर दिया गया है, लेकिन जांच के उपरांत यह पाया जाता है कि वह आ, किसी प्रकार से योग्य नहीं है तो उसे हटाया भी जा सकता है। तो किस किस प्रकार से उन्हें हटाने का प्रावधान है? यह अगर साबित हो जाए कि वह कदाचार में लिप्त है या फिर वह दिवालिया घोषित हो, तीसरा मानसिक रूप से अस्वस्थ हो और अपने कार्य को कर कर पाने में अक्षमता महसूस कर रहा हो, तो इस आधार पे जांच समिति के उपरांत उसे हटाया जा सकता है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। फिर अगला जो हमारा टॉपिक है बच्चों, इसी मानव अधिकार आयोग के तहत कार्य एवं शक्तियाँ। जो मानव अधिकार आयोग क्या काम करता है और कितनी उसकी शक्तियाँ हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले ही मैं आपको बता दूं कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की शक्तियाँ मानव अधिकार आयोग से कहीं अधिक हैं। इसके पास भी कुछ शक्तियाँ हैं, लेकिन अधिक शक्तियाँ किसके पास है? न्यायालय के पास। चलिए देखते हैं क्या-क्या काम है और क्या-क्या शक्ति है इसकी। तो जो मानव अधिकार आयोग है, सबसे पहली बात तो यह स्वयं किसी को दंड नहीं दे सकता, यह केवल जांच करता है। और किस प्रकार की जांच करता है? जब यह देखता है कि किसी मानव के अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, सिर्फ उस केस में ही यह जांच करेगा। जब यह देखता है कि किसी मानव अधिकार का उल्लंघन हो रहा है तो किसी भी मामले में स्वतंत्र और विश्वसनीय जांच करता है। यह उन मामलों की भी जांच करता है जहां ऐसे उल्लंघन या इन्हें रोकने में सरकारी अधिकारियों की उपेक्षा बरतने का आरोप हो। कई बार सरकारी अधिकारी ही आ, इस अधिकार, इस मानव अधिकारों का उल्लंघन करते पाए जाते हैं, तो यह सरकारी अधिकारियों पर भी शिकंजा कस सकता है, तो ध्यान रहे। और किसी न्यायालय की तरह यह चश्मदीद गवाहों को समन जारी कर सकता है, किसी सरकारी अधिकारी से ये पूछताछ कर सकता है, सरकारी दस्तावेजों की मांग कर सकता है, आयोग किसी आयोग किसी कारागार में जाकर जांच कर सकता है या घटना स्थल पर अपनी जांच टीम को भेज सकता है। मानव अधिकार आयोग में सामाजिक बहिष्कार, घरेलू हिंसा, बच्चों को प्रताड़ित करने संबंधी शिकायत, बाल विवाह, दहेज प्रताड़ना, जेलों में होने वाले अत्याचार, राजस्व, बंधुआ मजदूर, प्रदूषण, मानव देह व्यापार इत्यादि प्रकरण शामिल हैं। तो बच्चों, इसमें जो आपने समझ बनी होगी कि जो अधिकतर जो अत्याचार हैं या फिर घरेलू हिंसा, इन सभी से संबंधित केस इसमें दर्ज होते हैं। यहाँ पे मैंने बच्चों आपको बताया कि जो मानव अधिकार आयोग है समन जारी कर सकता है। तो यहाँ पे एक शब्द आता है समन, आपको आपको इससे परिचय होना आवश्यक है। तो जानिए क्या है समन। बच्चों, समन का अर्थ होता है न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति को न्यायालय में उपस्थित होने के लिए एक आदेश जारी किया जाता है, उसे ही समन कहा जाता है। तो क्या आप समझ पाए क्या है समन? न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति को न्यायालय में उपस्थित होने के लिए कोई आदेश पत्र जारी किया जाता है, जिसे कहा जाता है समन। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम पढ़ रहे थे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की तरह प्रत्येक राज्य में, भारत में कुल 28 राज्य हैं, तो प्रत्येक राज्य में राज्य मानव अधिकार आयोग का भी गठन किया जाता है। तो हमारे छत्तीसगढ़ में भी राज्य मानव अधिकार आयोग है। चलिए जानते हैं यहाँ यह किस प्रकार से काम करता है, यहाँ कितने सदस्य हैं। ठीक, अभी जैसे हमने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की रूपरेखा पढ़ी थी, कुछ इसी तरह से। तो जो छत्तीसगढ़ का मानव अधिकार आयोग है वह इस वहाँ पर सदस्यों की नियुक्ति कौन करता था बच्चों? राष्ट्रपति करता था। और यहाँ राज, राज्य मानव अधिकार आयोग में सदस्यों की नियुक्ति कौन करेगा? राज्य का राज्यपाल करता है, मीन्स गवर्नर करता है। छत्तीसगढ़ में राज्य मानव अधिकार आयोगों, आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करेगा? राज्य का गवर्नर या राज्यपाल करेगा। हमारे छत्तीसगढ़ का वर्तमान राज्यपाल कौन है, आप बताइए। फिर बच्चों, जो राज्य मानव अधिकार का जो चयन समिति है, पुनः मैं आपसे रिपीट कर रही हूँ, इसमें एक अध्यक्ष होता है जो कि राज्य का मुख्यमंत्री होगा। वर्तमान में हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री माननीय विष्णुदेव साय जी हैं और इससे पहले भूपेश बघेल जी थे। इसके बाद अगला जो सदस्य होगा इसका, वह विधानसभा का अध्यक्ष होता है। तो वर्तमान विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह जी हैं और जो अगला सदस्य होगा वह नेता प्रतिपक्ष होता है। तो हमारे छत्तीसगढ़ में नेता प्रतिपक्ष जो है माननीय चरणदास महंत जी हैं, तो ये भी इसके एक सदस्य होंगे। और इसके अलावा जो चौथा सदस्य होगा वह राज्य का गृह मंत्री होता है। तो राज्य के जो गृह मंत्री हैं अभी वर्तमान में अरुण साव जी हैं। तो इन सब सदस्यों की एक चयन समिति बनेगी। ये चयन समिति राज्य के मानव अधिकार आयोग के सदस्यों की सिफारिश करेगी। उनके सिफारिश के आधार पर राज्यपाल द्वारा राज्य मानव अधिकार आयोग के सदस्यों का नियुक्ति किया जाएगा। तो राज्य के जो सदस्य हैं, जो मानव अधिकार आयोग के लिए योग्य हैं, वो कौन-कौन होंगे, चलिए देखते हैं एक एक करके। तो बच्चों, इसमें एक अध्यक्ष तथा दो अन्य सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। इससे पहले हमने जो राष्ट्रीय वाला पढ़ा था उसमें एक अध्यक्ष, पांच स्थायी सदस्य और सात पदेन सदस्य थे, लेकिन यहाँ पे इसकी संरचना छोटी है, इसमें एक अध्यक्ष तथा दो अन्य सदस्य होते हैं। तो जो अध्यक्ष होता है उसकी योग्यता किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो, अर्थात इस राज्य मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष केवल वो ही व्यक्ति बन सकता है जो किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो। जो दूसरा सदस्य है अध्यक्ष के अलावा, तो उसकी योग्यता क्या है? तो जो दूसरा सदस्य है वह किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश है या रहा हो, या फिर इसके अलावा इसकी एक और पात्रता हो सकती है, वह यह है कि राज्य में जिला न्यायालय का न्यायाधीश है या रहा है, या जिसे जिला न्यायालय के रूप में कम से कम सात वर्ष का अनुभव हो। तो बच्चों, अध्यक्ष के अलावा जो दूसरा सदस्य होता है वो या तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो अथवा सत्र जो जिला सत्र न्यायालय होता है उसका भी न्यायाधीश हो सकता है, लेकिन उसे कम से कम उस न्यायालय में सात वर्ष का अनुभव होना चाहिए। फिर इसके जो तीसरे सदस्य हैं उसकी हम बात करें तो उसकी क्या पात्रता है? तो जो मानव अधिकार आयोग है वह जो तीसरा सदस्य है उसके लिए यह योग्यता रखता है कि एक सदस्य जिसे मानव अधिकार से संबंधित विषयों का ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव हो, अर्थात तीसरे तीसरे सदस्य की पात्रता मानव अधिकार से संबंधित विषय का ज्ञान होना चाहिए। तो इस प्रकार कुल तीन सदस्य होते हैं और चौथा जो सदस्य होगा वह सचिव होगा, और जो सचिव होता है वह इसका मुख्य कार्यपालन अधिकारी होता है। तो बच्चों, इसकी संरचना आपको समझ आ चुकी है, कुल एक अध्यक्ष और इसके अलावा दो सदस्य और एक सचिव। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं हम। तो जो राज्य मानव अधिकार आयोग होता है उसमें जो सदस्य नियुक्त किए जाएंगे उनकी पदावधि क्या होगी? तो जो पदावधि है वह तीन वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त होंगे अथवा सत्तर वर्ष की आयु तक ही कार्य कर सकते हैं। इनमें से जो पहले पूरा हो इस आधार पर उन्हें पदमुक्त किया जा सकता है, या तो तीन वर्ष या फिर सत्तर वर्ष की आयु पर। फिर अगला जो है इसका सेवानिवृत्ति के बाद, मीन्स इस पद से जब वो सेवानिवृत्त हो जाए, किस पद से? राज्य मानव अधिकार आयोग का या तो वो सदस्य पद से या अध्यक्ष पद से जब वो रिटायर हो जाता है तब उसे किसी भी सरकार के या राज्य सरकार के अधीन कोई भी नियोजन का पात्र नहीं होता, मीन्स वह परमानेंट रिटायर हो जाएगा, फिर उसे और किसी सरकारी सेवा में नहीं रखा जाता। इसके बाद जो त्याग पत्र है, तो बच्चों मैंने पहले ही बताया कि नियुक्ति करता है राज्यपाल, तो इसका जो त्याग पत्र है वह किसे सौंपेगा? राज्यपाल को सौंपेगा। फिर अगला पॉइंट हमारा पदच्युत करना मीन्स हटाना, तो किस प्रकार हटाया जा सकता है? तो यदि कोई सदस्य या अध्यक्ष कदाचार साबित हो जाए या फिर असमर्थता जाहिर हो या दिवालिया घोषित हो, अन्य लाभ के पद पर हो, होते हुए इस कार्य को कर रहा हो या मानसिक या शारीरिक रूप से अक्षम हो, तो इस आधार पे जांच समिति की रिपोर्ट के आधार पे उसे उसके पद से हटाया जा सकता है। ये जो राज्य मानव अधिकार के सदस्य हैं, ये राज्य क्षेत्र में मानव मानव उल्लंघन से संबंधित प्रकरणों पर कार्य करते हैं और जब इनका कार्य पूर्ण होता है तब यह अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपते हैं। लेकिन इससे पहले जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग था, जो उसके सदस्य थे, वो केंद्र सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपते थे और ये अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपते हैं। फिर इसके बाद हमारा जो छत्तीसगढ़ है, यहाँ पर भी मानव अधिकार आयोग है। तो बच्चों, जो छत्तीसगढ़ का मानव अधिकार आयोग है उसका पता आप नोट करिए और अगर इस प्रकार का कभी आपको लगता है कि आपके मौलिक अधिकारों का या मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है या अपने आसपास आप इस प्रकार की कुछ घटना होते देखते हैं, तो फिर आप इस पते पर जाकर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पता क्या है इसका। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, पता लिखा हुआ है छत्तीसगढ़ मानव अधिकार आयोग, डीकेएस भवन के पास, रायपुर। ये हमारे राज्य के मानव अधिकार आयोग का पता है। इसका पिन नंबर है four nine two zero zero one और जो मोबाइल नंबर या दूरभाष नंबर है वह है zero seven seven one two two three five five nine four. तो बच्चों, इस प्रकार राज्य मानव अधिकार आयोग की लगभग सारी जानकारी हमने प्राप्त की और जो राज्य मानव अधिकार आयोग के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं हमारे छत्तीसगढ़ के, वो इस समय है गिरधारी नायक जी, न्यायमूर्ति गिरधारी नायक जी। पहले जो राज्य मानव अधिकार के अध्यक्ष थे छत्तीसगढ़ से जो प्रथम थे, उनका नाम के एम अग्रवाल था। फिर इस राज्य मानव अधिकार आयोग के कार्य को हम एक उदाहरण से समझते हैं। चलिए देखते हैं। <clears throat> केंद्रीय जेल बिलासपुर में आजीवन कारावास के कैदी मनोज को हार्निया की बीमारी थी, लेकिन उस जेल में गार्ड उपलब्ध न होने के कारण उसका इलाज नहीं किया जा रहा था।
इस पर बंदी ने आयोग में शिकायत की, आयोग ने संज्ञान में लिया। तब जेल अधीक्षक बिलासपुर द्वारा मनोज को रायपुर मेडिकल कॉलेज में भर्ती किया गया तथा उसका इलाज किया गया। तो इस उदाहरण से स्पष्ट है कि जो कैदी है उसे भी जीने का अधिकार है, उसे भी स्वास्थ्य और अन्य संबंधित अधिकारों का प्रयोग करने का अधिकार है। तो बच्चों, जब उसने मानव अधिकार आयोग में शिकायत किया कि उसकी बीमारी का इलाज नहीं किया जा रहा है, तब उसे बिलासपुर जेल से निकालकर रायपुर मेडिकल कॉलेज शिफ्ट किया गया और उसका इलाज हुआ। तो इस प्रकार के प्रकरणों का निराकरण मानव अधिकार आयोग के द्वारा किया जा सकता है। तो अब हमारा जो मानव अधिकार आयोग है, यहीं पर हम समाप्त करते हैं और अगले संविधान के मौलिक अधिकारों की संरक्षक एक और आयोग पर चर्चा करेंगे। तो हमारा जो नया टॉपिक है, अब आता है सूचना का अधिकार आयोग। सूचना का जो अधिकार आयोग है, इसे हम राइट टू इंफॉर्मेशन कमीशन भी कहते हैं। जो राइट टू इंफॉर्मेशन कमीशन है इसे भी हम एक उदाहरण के द्वारा पहले समझने का प्रयास करते हैं। इसके बाद मैं एक एक करके इनके सदस्यों और इनके कार्य इत्यादि के बारे में बात करूंगी। चलिए, तो बच्चों, एक मालती नाम की आ, महिला है जो कि भिलाई के पास एक बस्ती में रहती है। जो मालती है वह कई महीनों से अपना राशन कार्ड बनवाने की कोशिश कर रही थी। उसने चौथी बार अपना फॉर्म भरवा के विकासखंड कार्यालय में अपना राशन कार्ड लेने गई तो संबंधित अधिकारी ने कहा कि आपका आवेदन पत्र प्राप्त नहीं हुआ है। मालती ने अपने आवेदन की पावती दिखाई तो अधिकारी ने कहा कि आवेदन ढूंढना पड़ेगा, आपका आवेदन कहीं गुम हो चुका है। अब इससे मालती निराश हो गई और वापस आने लगी क्योंकि वह चार चार बार आवेदन दे चुकी थी, लेकिन उसके जो आवेदन है उस पर कोई सुनवाई या कोई भी आगे कार्यवाही नहीं की जा रही थी। जब वह वापस लौट रही थी तो अपने घर के रास्ते के पास ही उसे एक पड़ोस में रहने वाला लड़का मिला और उसका नाम था रमेश। तो जो रमेश है मालती को परेशान देखता है और पूछता है कि क्या बात है। तो जो मालती है, मालती एक महिला है और रमेश की चाची है। तो मालती कहती है कि मालती को देखकर रमेश कहता है कि आप इतने दुखी क्यों हो। तब फिर मालती बताती है कि मैं चार चार बार राशन कार्ड के लिए फॉर्म भरकर आवेदन दे चुकी हूँ, लेकिन विकास खंड कार्यालय के द्वारा हर बार आवेदन गुम हो जाता है और मेरा राशन कार्ड नहीं बन पाता है। तो रमेश ने कहा कि आप जन सूचना के अधिकार के अंतर्गत अपने आवेदन के विषय में जानकारी क्यों नहीं मांगती? अब ये जो जन सूचना अधिकार था, यह मालती के लिए नया था। तब मालती क्या कहती है कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है। तो रमेश कहता है कि सन 2005 में बने कानून के अनुसार हम किसी भी कार्यालय से कोई भी जानकारी एक फॉर्म भरकर निश्चित जमा राशि देकर प्राप्त कर सकते हैं। इस कानून को जन सूचना अधिकार का कानून कहा जाता है। इस कानून के तहत किसी भी सरकारी ऑफिस या निजी संस्था में भी हम आ, कोई भी जानकारी जो हमें प्राप्त करना चाहते हैं वह मिल सकता है, बशर्ते सिर्फ राष्ट्र सुरक्षा और गोपनीयता से संबंधित वह जानकारी ना हो तो। तो फिर अब मालती कहती है कि बेटा मुझे तो इस कानून के बारे में कुछ भी नहीं पता है, किस प्रकार फॉर्म भरूं, कहाँ से लाऊं, मैं कुछ भी नहीं जानती हूँ। तब रमेश कहता है कि चाची आप चिंता मत कीजिए, मैं कल ही सूचना के अधिकार का प्रपत्र लाऊंगा। अब जब रमेश उस सूचना के अधिकार के प्रपत्र को लाता है तो उसके बाद जो मालती है इस फॉर्म को भरती है और अपने राशन कार्ड के विषय में विकासखंड कार्यालय की जान में जाकर जानकारी मांगती है। अगले दिन मालती ने रमेश की सहायता से जन सूचना अधिकार अधिनियम के अंतर्गत विकासखंड कार्यालय में अपने राशन कार्ड की स्थिति की जानकारी मांगी और लगभग 20 दिन के बाद उसके घर, मालती के घर एक पत्र आया जिसमें बताया गया कि राशन कार्ड बनकर तैयार है, वह संबंधित अधिकारी से मिलकर और पावती को देकर अपना राशन कार्ड ले सकती है। तो देखा बच्चों आपने जन सूचना के अधिकार का आ, का पावर या शक्ति। जी हाँ बच्चों, जब आ, सरकारी जो अमला है वह लापरवाही बरते या फिर किसी चीज़ को रोकने का प्रयास करे, तब हम जन सूचना का अधिकार लगाकर हम अपने इच्छा अनुसार कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और किस जगह हमारा काम रुक रहा है इसको भी जान सकते हैं। तो ये है जन सूचना का अधिकार। <clears throat> Students, जो सूचना का अधिकार है वह हमें हमारे हितों की सुरक्षा का अधिकार प्रदान करता है। यह जो अधिकार है, यह जो सूचना का अधिकार है, यह 12 अक्टूबर सन 2005 को पूरे देश में लागू किया गया था। और जो सूचना का अधिकार है, यह केंद्रीय और राज्य स्तर पर एक आयोग का गठन करता है और यह केंद्र स्तर पर और राज्य स्तर पर कार्य करती है। आगे मैं आपको केंद्रीय सूचना का अधिकार आयोग तथा राज्य स्तर पे जो सूचना का अधिकार आयोग है उसके सारे डिटेल्स बताऊंगी। फिलहाल हम इसके कार्य जानते हैं, क्योंकि राज्य स्तर पर भी और केंद्र स्तर पर भी दोनों का एक ही प्रकार का कार्य है। तो जो राज्य और केंद्र स्तर के जो सूचना के आयोग हैं, इसके तहत हम विभिन्न दस्तावेजों व अभिलेखों का अवलोकन कर सकते हैं, विभिन्न अभिलेखों की प्रमाणित प्रतिलिपि की मांग कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे सूचना से संबंधित विभिन्न प्रकार के वीडियो कैसेट्स भी उपलब्ध कराने का प्रावधान दिया गया है। और संबंधित अधिकारी जिससे हमने सूचना चाहा है, यदि देने से मना करता है तो उसके खिलाफ हम इन सूचना के अधिकार आयोग में जाकर के शिकायत दर्ज कर सकते हैं। बच्चों, जो भी हम जानकारी चाहते हैं वह संबंधित अधिकारी द्वारा 30 दिन के भीतर उसे उपलब्ध कराना होगा। और यदि किसी के जीवन या स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ कोई सूचना प्राप्त करना चाहता है तो उसे 48 घंटे के भीतर उपलब्ध कराने का भी प्रावधान है। इस तरह से हम अपने अधिकारों, अपने हितों की सुरक्षा कर पाते हैं। जो सूचना का अधिकार है, यदि कोई जो सरकारी संस्था हो या निजी संस्था हो, दोनों के लिए लागू होता है। और कोई भी संबंधित अधिकारी यदि इस प्रकार की सूचना देने से मना करता है तो उसके खिलाफ शिकायत भी कर सकते हैं और समय सीमा के अंदर यदि जानकारी उपलब्ध नहीं करवाता है तो भी उसे प्रतिदिन दो सौ पचास रुपये और अधिकतम पच्चीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। अतः सूचना के अधिकार के तहत जो भी हम जानकारी चाहते हैं वह अधिकारी को प्रदान करना ही पड़ता है। बच्चों, जब से यह सूचना का अधिकार आया है तब से सरकारी संस्थाओं के कामकाज में पारदर्शिता आई है और भ्रष्टाचार में भी कमी आया है। और इसके साथ साथ जो संबंधित अभिलेख है, जो संबंधित दस्तावेज हैं, उन सभी का संधारण और रख रखाव भी ठीक प्रकार से किया जाता है। तो ये रहे सूचना के अधिकार के कार्य। तो चलिए बच्चों, इससे पहले मैंने आपको बताया कि जो सूचना का अधिकार अधिनियम है वह 2005 में लागू हुआ था और इसी अधिनियम के तहत केंद्रीय सूचना का अधिकार आयोग तथा राज्य सूचना का अधिकार आयोग का गठन किया गया था। तो अब हम पढ़ते हैं केंद्रीय सूचना अधिकार आयोग। तो हमारा जो नया टॉपिक है केंद्रीय सूचना अधिकार आयोग, तो इसके तहत हम जो मेन पॉइंट्स हैं उन सब के बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी प्राप्त करते हैं। जो केंद्रीय सूचना आयोग है इसे सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन भी कहा जाता है।
इसकी स्थापना जो है 12 अक्टूबर सन 2005 को हुई थी और यह एक अधिनियम के तहत बना था। तो उस अधिनियम का नाम है आरटीआई एक्ट 2005, सूचना का, जन सूचना का अधिकार 2005, इस एक्ट के तहत हुआ बना हुआ था। जो इसकी प्रकृति है बच्चों, इससे पहले मैंने मानव अधिकार आयोग की भी प्रकृति बताई थी, उसकी प्रकृति भी सांविधिक थी और इस जन सूचना अधिकार आयोग की प्रकृति भी सांविधिक है। यहाँ इस शब्द पे आप गौर करिएगा कि जो सांविधिक निकाय होते हैं वे किसी अधिनियम के तहत बने होते हैं। यह भी कानून का ही एक पार्ट है, लेकिन ये संवैधानिक नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, बल्कि केवल उस कॉन्स्टिट्यूशन के जो थ्रू कोई एक्ट बना है, कोई नियम बना है, कोई कानून बना है, उसके तहत कार्य करते हैं। ये आप अपने से कोई नियम या कानून नहीं बना सकते। ठीक है बच्चों, सांविधिक निकाय पुनः मैंने आपको समझा दिया। आशा करती हूँ कि आप इस सांविधिक निकाय और संवैधानिक निकाय में अंतर समझ पाए होंगे। इसके बाद जो इसका अगला पॉइंट है, इसका मुख्यालय कहाँ है? हम पढ़ रहे हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। तो जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उसका जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। अब ये जो क्या काम करते हैं, किस उद्देश्य से यह बनाया गया है, तो ये हमारा की पॉइंट आप ध्यान रखिएगा कि जो इसका उद्देश्य है, आ, पहला नागरिकों को सशक्त बनाना। बच्चों, जो जन सूचना का अधिकार है वह नागरिकों को सशक्त बनाता है। इससे पहले जब तक यह अधिकार लागू नहीं था तब तक हम किसी सरकारी संस्था में जाकर ठीक प्रकार से हम कोई भी जानकारी हासिल नहीं कर पाते थे। संबंधित अधिकारी द्वारा मनमानी तौर पे या तो वापस भेज दिया जाता था या फिर घुमाया जाता था या फिर पैसे की मांग की जाती थी। किंतु जब से यह अधिकार आया है हम सशक्त हो चुके हैं और ये हमारा अधिकार है कि हम अपने द्वारा चाही गई जानकारी प्राप्त करें। फिर इसका जो दूसरा उद्देश्य है वह सरकार के कार्य में पारदर्शिता और उत्तरदायित्व की बात करता है। पहले कोई भी टेंडर लागू होता था तो उसका कितना मद है, आ, कितने रुपए या राशि जारी की गई है, कितने का काम हुआ है, इन सब किसी प्रकार की कोई सूचना या पारदर्शिता नहीं हुआ करती थी। लेकिन जब से यह अधिकार लागू हुआ है तब से सरकार के हर कार्य में पारदर्शिता है। एक आम नागरिक सरकार के द्वारा किए गए कार्यों की सूचना प्राप्त कर सकता है और वह सरकार स्वयं भी उपलब्ध कराती है। फिर जो अगला तीसरा उद्देश्य है वह भ्रष्टाचार को नियंत्रित करना। बच्चों, जब से जन सूचना का अधिकार आया है तब से पूरी तरीके से तो मैं नहीं कह सकती, किंतु बहुत हद तक भ्रष्टाचार नियंत्रित हुआ है। तो इस प्रकार से मूलतः यह भ्रष्टाचार को नियंत्रित करने, सरकार के कार्यों में पारदर्शिता लाने और नागरिकों को सशक्त बनाने के लिए ही इस अधिकार को लागू किया गया है। फिर जो इसका अगला की पॉइंट है इसकी संरचना कैसी है? मानव अधिकार आयोग में भी हमने संरचना पढ़ा था और इसमें भी पढ़ते हैं, दोनों में आप अंतर देखिएगा। जो इसकी संरचना है, इसमें एक मुख्य सूचना आयुक्त होता है, एक मुख्य सूचना आयुक्त, इसके अलावा जो दूसरे सदस्य होते हैं उनमें जो अन्य सूचना आयुक्त होते हैं वे अधिकतम दस की संख्या में हो सकते हैं, दस से कम हो सकते हैं लेकिन दस से अधिक नहीं हो सकते। तो एक मुख्य सूचना आयुक्त और अधिकतम दस सूचना आयुक्त होते हैं। ये जो सूचना आयुक्त होते हैं ये आईपीएस, आईएएस लेवल के ऑफिसर होते हैं, जबकि मानव अधिकार आयोग के जो सदस्य होते थे वो न्याय न्यायाधीश या न्याय से संबंधित सदस्य होते थे। तो बच्चों, आ, इसके बाद जो इसका अगला पॉइंट है नियुक्ति। तो जो जन सूचना अधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किस प्रकार होती है? इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है क्योंकि ये सेंट्रल लेवल की कमेटी है। इसके अलावा इनकी जो नियुक्ति होती है एक चयन समिति के सिफारिश से राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ये जो चयन समिति है इसमें कौन-कौन से सदस्य होते हैं? तो पहला इसमें एक अध्यक्ष होता है और एक अध्यक्ष के अलावा दो और सदस्य होते हैं। जो अध्यक्ष होता है वह देश का प्रधानमंत्री होता है और जो दूसरा सदस्य होता है वह कोई कैबिनेट मंत्री हो सकता है। इस कैबिनेट मंत्री को प्रधानमंत्री जी के द्वारा ही नामित किया जाता है और जो इसका तीसरा सदस्य होता है वह लोकसभा के विपक्षी दल का नेता होता है। तो इस प्रकार इस चयन समिति में कुल तीन सदस्य होते हैं, एक प्रधानमंत्री, एक कैबिनेट मंत्री और एक लोकसभा के विपक्षी दल का नेता। ये तीन लोग जो है, ये तीन सदस्य मिलकर लोकसभा आयुक्त की नियुक्ति के लिए सिफारिश करते हैं और ये सिफारिश राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति के द्वारा इन सूचना आयुक्तों और मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। इसके बाद भारत में चूंकि 2005 में ये सूचना आयोग आया था, तो जो हमारे प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे, तो भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त वजहत हबीबुल्ला जी थे। भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त हजरत हबीबुल्ला जी। इसके बाद जो प्रथम महिला मुख्य सूचना आयुक्त थी उनका नाम है दीपक संधू। और जो वर्तमान के मुख्य सूचना आयुक्त हैं इस केंद्रीय सूचना आयोग के, वे हैं यशवंत कुमार सिन्हा। तो बच्चों, ये जानकारी केंद्रीय सूचना आयोग की थी। अभी इससे थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि जैसे ये केंद्रीय सूचना आयोग होता है वैसे राज्य स्तर पे राज्य सूचना आयोग का गठन किया जाता है। ये राज्य स्तर पे काम करती है और अब हम इस पर आगे चर्चा करते हैं। राज्य सूचना आयोग जो होता है वह सेम केंद्रीय सूचना आयोग की तरह ही होता है, बस इसमें राज्य के अधिकारी, राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा नियुक्ति की जाती है। चलिए एक एक पॉइंट करके देखते हैं। जो राज्य सूचना आयोग राज्य स्तर पर कार्य करता है, संरचना तो इसमें भी एक मुख्य सूचना आयुक्त होगा और अन्य सूचना आयुक्तों में अधिकतम संख्या 10 हो सकती है, 10 से कम हो सकती है लेकिन 10 से अधिक नहीं हो सकती। और जो इसकी नियुक्ति है वहाँ पे राष्ट्रपति के द्वारा किया गया था और यहाँ पर राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति की जाएगी। किसके द्वारा? एक चयन समिति के सिफारिश के द्वारा। अब राज्य के चयन समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं? तो जो राज्य की चयन समिति होती है उसमें भी तीन सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष होगा और दो अन्य सदस्य होंगे। जो राज्य की चयन समिति का अध्यक्ष होगा वह राज्य का मुख्यमंत्री होगा और इसके अलावा जो दूसरा सदस्य होगा वह राज्य के विधानसभा का कोई मंत्री हो सकता है, मुख्यमंत्री के द्वारा यह भी नामित किया जाता है। और जो तीसरा सदस्य होगा वह विधानसभा में विपक्षी दल का नेता होगा। ये तीनों मिलकर के मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य सदस्यों के नाम की सिफारिश राज्यपाल के पास करते हैं और राज्यपाल के द्वारा इन सूचना आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। तो बच्चों, आप इतना समझ चुके होंगे। अब हमारे जो छत्तीसगढ़ में प्रथम जो मुख्य सूचना आयुक्त थे वे थे अशोक विजयवर्गीय जी। छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त अशोक विजयवर्गीय जी थे और जो वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त है उनका नाम है एम के राउत। आपकी पाठ्य पुस्तक में यह प्रश्न पूछा गया है कि वर्तमान के और छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त का नाम लिखिए। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, वर्तमान के एम के राउत हैं और जो प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे ए के विजयवर्गीय थे, अशोक कुमार विजयवर्गीय। ठीक है बच्चों। और इनके अलावा जो इनका कार्यकाल जो मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त होता है वह पैंसठ वर्ष की आयु में रिटायर होता है और इनका जो कार्यकाल होगा वह केंद्र सरकार के द्वारा निर्धारित किया जाता है, लगभग पाँच वर्ष या तीन वर्ष के लिए ही यह निर्धारित होता है। आ, मैंने इस सूचना के अधिकार के शुरुआती भाग में आप, आपको मालती की कहानी सुनाई थी। इसमें जो मालती है उस मालती को रमेश नाम के लड़के ने एक प्रपत्र लाकर दिया था, जिसको भरने के बाद उसका राशन कार्ड उसे प्राप्त हुआ था। तो बच्चों, जो सूचना के अधिकार का जो प्रपत्र है, जो आवेदन है, उसका प्रारूप हम यहाँ स्क्रीन पर देखते हैं और किस प्रकार भरना है समझने का प्रयास करते हैं। तो जो आवेदन पत्र है उसमें सबसे पहले आवेदक का नाम आएगा। मान लीजिए कि हम मालती का ही फॉर्म भर रहे हैं तो उसी को उदाहरण लेके चलते हैं। तो आवेदक के नाम में मालती ने क्या डाला होगा? अपना नाम डाला होगा। और यदि आप उस आवेदन को भर रहे हैं तो आप अपना नाम या अपने माता-पिता का नाम लिखेंगे। तो आवेदक के नाम के बाद जो दूसरा पॉइंट था इसमें पूरा पता।
पूरा पता इसलिए डालना ज़रूरी है ताकि जब आपने जो सूचना चाहिए है उसका जवाब आए तो आपके पते पे आए, तो आपको सही और पूरा पता भरना ज़रूरी है। मालती कहाँ की थी? भिलाई की थी, तो वह अपना पता जिस भी नगर में रहती हो, मान लो वह रिसाली में रहती होगी तो रिसाली भिलाई जिला दुर्ग लिखेगी, ताकि निर्धारित स्थान पे उसे सूचना प्राप्त हो जाए। इसके अलावा जो अगला कॉलम था, दूरभाष संख्या। दूरभाष संख्या मीन्स टेलीफोन, आजकल मोबाइल का ज़माना है तो बच्चों उस पर आप मोबाइल नंबर दे सकते हैं। मोबाइल नंबर इसलिए आवश्यक है ताकि कोई आवश्यक सूचना या मैसेज हो तो आप पे आपको कॉल किया जा सके। फिर इसके बाद जो अगला चौथा पॉइंट है, आवेदन देने का दिनांक। जिस भी दिनांक में आवेदन दे रहे हैं उस दिनांक को हम भरें। फिर कार्यालय का नाम, क्योंकि मालती जो है विकासखंड कार्यालय में आवेदन दे रही थी और उसका कार्ड जो है राशन, उसका जो सूचना था वह राशन कार्ड से संबंधित था, तो मालती के परिप्रेक्ष्य में देखें तो वह क्या भरेगी, मुख्य कार्यपालन अधिकारी विकासखंड दुर्ग और जिला दुर्ग, क्योंकि जो भिलाई है उसका विकासखंड दुर्ग ही है। आप तो जानते ही हैं बच्चों कि दुर्ग में तीन ब्लॉक हैं, दुर्ग, धमधा और पाटन। तो जो जहाँ का है उसी विकासखंड का नाम, जिला इत्यादि का उसमें मेंशन करना है और संबंधित अधिकारी का नाम मेंशन करना है। किसमें? कार्यालय के नाम में। मान लीजिए थाने से संबंधित कोई सूचना चाहिए तो थाना प्रभारी, जिस भी थाना का नाम है वहाँ का विकासखंड, वहाँ का जिला इत्यादि का हम उसमें भरेंगे। फिर अगला जो है, आप चाहते क्या है, जो छठवां पॉइंट है वह कहता है कि क्या चाहते हैं। तो जिस चीज़ की आप सूचना चाहते हैं वह आप उसमें पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। क्रमांक डाल के एक से अधिक जानकारी चाहते हैं तो नंबर डाल के आप भरिए कि हमें ये ये जानकारी चाहिए। और इसमें ब्रैकेट में आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है, आप जिस भी जानकारी को चाहते हैं ब्रैकेट के अनुसार आप उस पर टिक लगाइए। किसी भी जानकारी की नकल चाहते हैं या फिर कार्य निरीक्षण चाहते हैं या रिकॉर्ड का निरीक्षण चाहते हैं या रिकॉर्ड की प्रमाणित प्रति चाहते हैं या प्रमाणित नमूना चाहते हैं, तो जिस भी चीज़ को आप चाहते हैं आप उस पर टिक लगाइए और जो भी जानकारी चाहते हैं बाकायदा उस पर लिखकर आप फिल करिए। फिर बच्चों जो सातवां पॉइंट है इस प्रपत्र में, वह आवेदन के साथ जो जमा शुल्क है वह दस रुपये का शुल्क लगता है, तो उसकी जानकारी आपको भरना है। तो ये जो दस रुपये का शुल्क है आप किस रूप में दे रहे हैं, क्या आप नगद दे रहे हैं या चालान के रूप में दे रहे हैं या मनी ऑर्डर किया जा रहा है या नॉन ज्यूडिशियल स्टाम्प के रूप में दिया जा रहा है। तो जिस भी प्रकार से आप ये दस रुपये का शुल्क अदा कर रहे हैं आप उसमें टिक करेंगे और जानकारी विभाग को देंगे। इसके बाद जो अगला पॉइंट है वह कहता है क्या आवेदक गरीबी रेखा के नीचे आता है।
अगर कोई आवेदक है, वह गरीबी लाइन के नीचे है तो उसे भी अपना जानकारी देना पड़ेगा, हाँ में या नहीं में। और यदि हाँ है तो उसका जो बीपीएल कार्ड है उसकी सूची का अनुक्रमांक उसमें मेंशन करना पड़ेगा। अगर अनुक्रमांक लिखने में दिक्कत हो रहा है तो उस बीपीएल कार्ड का एक फोटोकॉपी भी आप उस प्रपत्र के साथ लगा सकते हैं। बीपीएल कार्ड का फोटोकॉपी लगाने से आपको ये फ़ायदा है कि जो दस रुपये का शुल्क है, हो सकता है वह भी माफ़ हो जाए या नहीं लगता है। तो इसलिए बच्चों बीपीएल कार्ड आप डालिए, अन्यथा बहुत ज़्यादा इसमें शुल्क भी नहीं है, मात्र दस रुपये का शुल्क अदा करके आप कोई भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं किसी भी संबंधित विभाग से, संबंधित अधिकारी से या अपने हितों से संबंधित कोई भी जानकारी आप इस जन सूचना के अधिकार के तहत प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमारा ये जो जन सूचना का अधिकार है यह ख़त्म होता है। इस प्रपत्र में अंत में आपको आवेदक के हस्ताक्षर करना भी आवश्यक है, तो आप अपने हस्ताक्षर कर सकते हैं।